सर्वेभ्यः नमो नमः। अहं MonikaTaliyan। आज की वीडियो में हम अपनी कक्षा सात की व्याकरण की दिव्यम संस्कृत व्याकरण भाग दो की पुस्तक है, इसके प्रथम पाठ का हम आज अध्ययन करेंगे, क्योंकि यह आर्मी पब्लिक स्कूल में पहली बार लगी है। वैसे तो ये जो आपके टॉपिक इसमें व्याकरण के रूप में प्रयोग हुए हैं बहुत बार मैं करा चुकी हूँ अलग-अलग बुक में, लेकिन आपकी दिव्यम पुस्तक के अनुसार अब हम इसकी वीडियो करेंगे। जो मैं आपकी पुस्तक की वीडियो बनाती हूँ वह पाठ के अनुसार होती है। सबसे पहले पहला पाठ, फिर दूसरा, तीसरा, क्रम से आपके पाठों की वीडियो मैं आपकी प्लेलिस्ट में आपको देखने को मिल जाएगी, वही मैं बनाती हूँ। पाठ का नाम है वर्ण विचारः उच्चारण स्थानम च। वर्ण विचार, जो आपके संस्कृत में वर्ण है उन पर विचार किया जाएगा। वर्ण यानी जो अक्षर होते हैं वो स्वर और व्यंजन के रूप में होते हैं, किस प्रकार के होते हैं यह सभी इसमें विचार किया जाएगा। च माने और उच्चारण स्थानम, उनका क्या उच्चारण स्थान है, उनको हम कैसे उच्चारित करते हैं, यह इस पाठ में बताया गया है। हम प्रतिदिन अनेक शब्दों का प्रयोग करते हैं। इन शब्दों का अगर विश्लेषण किया जाए तो देखते हैं कि शब्द वर्णों के संयोग से बनते हैं। वर्ण के संयोग कैसे? क्योंकि जो हमारे शब्द होते हैं उनमें स्वर और व्यंजन वही आपके वर्ण होते हैं, उनका ही मेल होता है। जैसे उदाहरण के रूप में उन्होंने दिया है सुधा, इसका वर्ण विच्छेद करने पर हम देखते हैं कि इसमें सा व्यंजन है जो आपका हलंत्य है, क्योंकि संस्कृत में आपके व्यंजन हलंत्य होते हैं, उनको स्वर की सहायता से पूर्ण किया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आपका उ स्वर है, जो आपका आ स्वर होता है वह केवल आपके व्यंजन को पूर्ण करता है। से सभी स्वर अपनी मात्रा के रूप में व्यंजन में प्रयोग होते हैं। तो आप सुधा में भी देख सकते हैं जो आपका उ है वह मात्रा के रूप में दिखाई दे रहा है, धा आपका व्यंजन है इसलिए हलंत्य है, और आ यह इसका मूल रूप है और अपनी मात्रा के रूप में यह व्यंजन के साथ आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पर यह चार वर्ण है। अब यह प्रश्न उठता है कि वर्ण क्या होते हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है जिसके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। जैसे स्वर और व्यंजन के बाद हम उनके और अधिक टुकड़े नहीं कर सकते। यहाँ पर इन्होंने अ, क, ट, त, प आदि ये इन्होंने स्वर और व्यंजन के रूप बताए हैं। ये सभी वर्ण हैं। वर्ण दो भागों में बांटे जाते हैं, स्वर और व्यंजन। इनको हम वर्ण और अक्षर भी कहते हैं।
इनको हम अभी विस्तार से जानेंगे। सबसे पहले हम अपने अक्षरों में स्वर का ज्ञान प्राप्त करेंगे, क्योंकि जो आपके स्वर होते हैं वह मुख्य होते हैं, व्यंजन आपके बाद में आते हैं। दो भाग इन्होंने आपके वर्ण के बताए थे, स्वर और व्यंजन। स्वर के बारे में जान लेते हैं। जिनका उच्चारण बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता से होता है उन्हें स्वर कहते हैं। कहने का अर्थ है कि जो आपके व्यंजन होते हैं वह स्वर की सहायता से उच्चारित होते हैं, लेकिन स्वर आपके किसी अन्य वर्ण की सहायता प्राप्त नहीं करते, वह स्वयं में ही अपने आप पूर्ण होते हैं। स्वर उन्हें कहा है अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, री, ऋ, ए, आई, ओ, औ। अब इन स्वर को भी आपके उन्होंने अलग भागों में बांटा है, जो आपके इस प्रकार है: ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, संयुक्त स्वर और प्लुत स्वर। यहाँ पर आप देख सकते हैं अ, इ, उ, ऋ, ऋ, यह आपके जो ह्रस्व स्वर हैं यही आपके मूल स्वर होते हैं। इनके उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है, यानी जो आपके स्वर होते हैं उनको उच्चारित करने में जो समय लगता है उसको मात्रा के रूप में परिभाषित करते हैं या उसे मात्रा का समय माना जाता है। दीर्घ स्वर में आ, ई, उ, ऋ, इनकी संख्या चार है और इनके उच्चारण में दो मात्राओं का समय लगता है, यानी जो आपके ह्रस्व स्वर है उनसे दो गुना समय लगता है। संयुक्त स्वर है, ये संख्या में चार होते हैं और ये आपके ह्रस्व स्वर या दीर्घ स्वर या आप कहें दो स्वर के मेल से जो आपके स्वर बनते हैं वही आपके संयुक्त स्वर कहलाते हैं। वे आपके हैं ए, आई, ओ, औ। इनमें भी दो मात्राओं का ही समय लगता है। उसके साथ आपका प्लुत। प्लुत का हम सामान्य रूप से प्रयोग नहीं करते, लेकिन यह संख्या में आठ होते हैं और इनमें जो हम ये आपको तीन के रूप में दिखाई दे रहा है, इसको हम दर्शाने के लिए प्रयोग करते हैं क्योंकि इसमें तीन मात्राओं का समय लगता है। सामान्य रूप से हम इनका वैदिक मंत्रों में प्रयोग करते हैं और आप यदि ओम का उच्चारण करते हैं तो उसमें आपको प्लुत प्लुत की ध्वनि सबसे सामान्य रूप से हम ओम में ही देख सकते हैं। ओम, इस तरह से उसमें आप प्लुत का प्रयोग करते हैं। स्वर को जानने के बाद हम अपने व्यंजन को जान लेते हैं। स्वरों को जानने के बाद हम अपने व्यंजनों को जान लेते हैं।
जिन वर्णों के उच्चारण में स्वरों की आवश्यकता होती है उन्हें व्यंजन कहते हैं। व्यंजन के भी इन्होंने फिर तीन भाग किए हैं, जो है आपके स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। स्पर्श व्यंजन कहने से अर्थ है कि हमारे मुख में जीभ किसी ना किसी स्थान को स्पर्श करती हैं, जो आपके का से लेकर माँ तक होते हैं। इनको पांच वर्गों में भी विभाजित किया जाता है और प्रत्येक वर्ग का नाम हर वर्ग के पहले वर्ण से होता है और प्रत्येक वर्ग में पांच वर्णों को रखा गया है। तो हम इनका ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं। क, ख, ग, घ, ञ, ये आपका क वर्ग है। च, छ, ज, झ, ञ, ये आपका च वर्ग है। ट, ठ, ड, ढ, ण, ये ट वर्ग है। त, थ, द, ध, न, यह त वर्ग है। प, फ, ब, भ, म, ये आपका प वर्ग है। इनके उच्चारण में जो हमारी जीभ है वो मुख के किसी न किसी भाग को स्पर्श करती है। किस भाग से कौन सा व्यंजन या स्वर उच्चारित होगा, इसका ज्ञान हम अपने उच्चारण स्थान में प्राप्त करेंगे। यहाँ पर अंतस्थ है य, र, ल, व, यह सभी आपके अंतस्थ व्यंजन है, यानी इनके उच्चारण में आपके अंतः अंतः से आपका ये उच्चारित होते हैं। और ऊष्म व्यंजन, ऊष्म व्यंजन में तीनों ही सकार और ह, जो है श, स, स और ह, इनके उच्चारण में मुख से गर्म ध्वनि निकलती है। आप चाहें तो अपने हाथ को सामने रखिए और इन ऊष्म व्यंजनों का उच्चारण करेंगे तो आप देखेंगे आपके मुख से गर्म वायु आपको अपने हाथ पर महसूस होगी। उससे अलग आप किसी भी व्यंजन में कोई वायु का एहसास नहीं करेंगे। तो ये आपके ऊष्म व्यंजन हो जाएंगे। इन व्यंजनों और स्वर से अलग आपके संस्कृत में अयोगवाह, अयोगवाह होते हैं। यह ना तो स्वर होते हैं ना ही व्यंजन, ये केवल चिन्हों से प्रदर्शित होते हैं। वैसे ये आपके अनुस्वार और विसर्ग दो रूप में होते हैं। जब हम इनको मूल रूप से देखते हैं चिन्ह से अलग, तो वो आ के साथ या आपके स्वर के साथ ही दिखाई देते हैं, लेकिन जो इनका चिन्ह दिखाई देता है वो हमेशा व्यंजन के साथ प्रयोग होता है। हम आगे भी इन पर विचार करेंगे और इससे पहले कि हम अपने अयोगवाह पर विचार करें, हम अपने स्वर और व्यंजन के उच्चारण स्थान पर विचार करते हैं। स्वर और व्यंजन को जानने के बाद हम उनका उच्चारण स्थान देख लेते हैं। वर्णों का उच्चारण करते समय जिह्वा मुख के किसी न किसी भाग को स्पर्श करती है अथवा मुख के जिस भाग को स्पर्श करके वायु बाहर निकलती है उस स्थान को उस वर्ण का उच्चारण स्थान कहते हैं। यहाँ पर एक तालिका में आपको सभी वर्णों के जो आपके स्वर और व्यंजन हैं सभी के उच्चारण स्थान इन्होंने बताए हैं। यह आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है क्योंकि एग्जाम में जो आपके शिक्षक या शिक्षिका हैं वो यहाँ से बहुत प्रकार के सवाल बना सकते हैं। जैसे कंठीय, कंठ से आपके उच्चारित होते हैं अ आ, क ख ग घ ण, ये आपका सभी का वर्ग और उसमें ह, ये आपका कंठ से और अयोगवाह में आपका जो विसर्ग है यह भी आपका कंठीय होता है क्योंकि ये कंठ से ही उच्चारण होते हैं तो ये कंठीय कहलाते हैं। तालु इ ई च छ ज झ ञ सभी च वर्ग, अंतस्थ में या उसमें श, और आपका यह क्योंकि तालु से उच्चारित होता है तो तालव्य कहलाते हैं। मूर्धा री री ट ठ ड ढ ण सभी ट वर्ग, अंतस्थ में र उसमें श, यह आपका मूर्धन्य कहलाएंगे क्योंकि मूर्धा से है। दंत ऋ त थ द ध न सभी ता वर्ग, अंतस्थ में ला और उसमें स, ये आपके दंतीय कहलाते हैं। ओष्ठ, ओष्ठ में आपके उ ऊ प फ ब भ म सभी पा वर्ग, ये सभी आपके ओष्ठीय हैं। नासिका में हर वर्ग का पंचम वर्ण जो आपका न, य, अण, न और म, ये आपके नासिका है। और जो आपका अनुस्वार है वह भी आपका नासिक्य है क्योंकि ये नासिका इनमें जब हम उनका उच्चारण करते हैं तो नाक का भी प्रयोग करते हैं तो ये नासिक्य कहलाते हैं। कंठ तालु ए और आई, ये आपके दो ऐसे स्वर हैं जो कंठ और तालु दोनों के योग से बोले जाते हैं इसलिए कंठ तालव्य कहलाते हैं। कंठ ओष्ठ ओ और औ, यह आपके कंठ और ओष्ठ यानी जो आपका गला है और होठ है उन दोनों के योग से उच्चारित होते हैं इसलिए कंठ्य ओष्ठ कहलाते हैं। दंत ओष्ठ, दंत्य ओष्ठ में आपके व, जो आपका अंतस्थ में व है वह आपका दंत्य ओष्ठ कहलाता है। इनको आप विशेष रूप से ध्यान रखें। इस तालिका का आप एक बार अच्छे से याद करने के बाद लिखित में अभ्यास जरूर करें।
स्वर, व्यंजन और जो आपके उच्चारण स्थान है, इन सभी का ज्ञान प्राप्त करने के साथ साथ हमें कुछ संयुक्त व्यंजन, जैसे आपके संयुक्त स्वर होते हैं उसी प्रकार संयुक्त व्यंजन भी होते हैं। संयुक्त स्वर में दो स्वर के मेल से बने हुए वर्णों को हम संयुक्त स्वर कहते हैं और वह जो आपका संयुक्त व्यंजन है उसमें दो व्यंजनों के मेल से बने हुए व्यंजन को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। जैसे आपका अक्षर है, इसमें का और श, इसके मेल से आपका अक्षर बना है। त्रा में ता और रा का मेल हुआ है। ज्ञा, ज्ञा में जा और इया का मेल हुआ है। श्रा में स और रा का मेल हुआ है। इन चार संयुक्त व्यंजन का ज्ञान हम सामान्य रूप से हिंदी में भी जानते आए हैं। इनसे अलग जब भी कभी और कहीं पर आपके दो व्यंजनों का मेल होगा वो भी आपके संयुक्त व्यंजन ही कहलाएंगे। यह तो आपके हिंदी में ही आपने देखे होंगे। इससे अलग आपने विद्या में देखा होगा दा और या का मेल, ध्या जैसे बुद्धि में होता है दा और धा का मेल, प्रा प और रा का मेल, और कत आधा का और त, ये आपका दोनों ही हलंत्य है। जो हमारे व्यंजन है वो हलंत्य होते हैं, तो यहाँ पर भी आप देखेंगे सभी हलंत्य हैं। जिनका मेल हुआ है, मेल होने के बाद भी वह हलंत्य है। जब तक आपके व्यंजन में स्वर का प्रयोग नहीं होता या स्वर का संयोग नहीं होता है, वह पूर्ण रूप से आपको दिखाई नहीं देंगे, यानी वह पूर्ण रूप से नहीं लिखे जाएंगे। इनसे अलग आपका वर्ण संयोजन, क्योंकि हमारा वर्णों के मेल से ही शब्द या कहें संस्कृत में पदों की रचना होती है, उसमें आपके स्वर और व्यंजन इनके मेल से आपके पद बनते हैं। यहाँ यहाँ पर आपकी बुक में कुछ उदाहरण दिए हैं। वैसे आप यह सभी हिंदी में भी करते आए हैं, फिर भी आप एक बार देख लीजिए। जैसे विद्यालय, विद्यालय में आप देखेंगे जो आपका स्वर है वह व्यंजन के साथ तो मात्रा के रूप में दिखाई देगा, लेकिन जब आप उसका विच्छेद करेंगे, जैसे यहाँ पर हो रहा है, तो यह मूल रूप से दिखाई देता है। तो हम यहाँ पर वर्ण संयोजन कर रहे हैं, ये आपका पहले से ही विच्छेद है, इनका आपको मेल करना है। संयोजन का अर्थ होता है जोड़ना या मेल करना। तो आप इसको देखिए, जो आपका व्यंजन है वह हलंत्य है, उसके बाद में आपका स्वर आया है, और जहाँ पर बाद में स्वर नहीं आया है उसका अर्थ है कि जो आपका व्यंजन है वह आधे रूप में ही होगा। यहाँ पर दा और या, आपने ऊपर देखा कि संयुक्त व्यंजन में दा और या के योग से द्या बना है, इसलिए विद्यालय में ये वाला प्रयोग हुआ है। जो आपका स्वर है वह मात्रा के रूप में आएगा और विच्छेद में वह आपको अलग रूप में यानी मूल रूप में, जो आपका स्वर का मूल रूप होता है उसमें दिखाई देगा। वा हलंत्य प्लस में ई, जो ई होता है यहाँ पर आप देखेंगे यह इधर की मात्रा, छोटी ई इधर की मात्रा का साइन रखती है, लेकिन लिखने में आपको दिख रहा है कि वा से पहले ई आया है, लिखने में आपको दिखाई दे रहा है कि वा से पहले ई आया हुआ है, लेकिन यह आपका व्यंजन हमेशा पहले आएंगे, स्वर आपके बाद आएंगे, क्योंकि जो आपके स्वर होते हैं वो व्यंजन को पूर्ण करते हैं और अपनी मात्रा के रूप में दिखाई देते हैं। जहाँ पर मात्रा नहीं दिखाई देती वहाँ पर वह अ, अ स्वर वहाँ पर मिला होता है। वा प्लस ई, द और या के मेल से द्या बन जाएगा, आ अपनी मात्रा के रूप में रहेगा, ला प्लस आ प्लस या प्लस अह। जो आपका विसर्ग होता है वह स्वर के साथ उसी रूप में प्रयोग हो जाता है, केवल चिन्ह उसमें दिखाई देते हैं अलग से। लेकिन व्यंजन में जो आपका स्वर होता है वह व्यंजन को पूर्ण करेगा और जो आपके विसर्ग का साइन है वह अलग से दिखाई देगा। शेष पर आप स्वयं भी अभ्यास कर सकते हैं। वर्ण विच्छेद या वर्ण विन्यास, ये आपका वर्ण संयोजन का ही उल्टा या विपरीत रूप है। यहाँ पर आपने ऊपर अलग हुए शब्दों को एक किया था, अब आपको एक हुए शब्दों को अलग करके लिखना है। आपने यदि ऊपर वर्ण संयोजन अच्छे से समझ लिया है तो वर्ण विच्छेद आप आसानी से कर सकते हैं। नियम वही है, जो आपके व्यंजन है वह हलंतियाँ हो जाएंगे, जो आपकी मात्रा यहाँ पर आपके शब्द में या कहूँ पद में दिखाई दे रही है वह स्वर के रूप में मूल रूप से दिखाई देगी। जैसे उदाहरण में ले लेते हैं माता, माँ आपका हलंतीय आ की मात्रा में डंडे के रूप में दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर मूल रूप से आ जाएगी आ, ता हलंतीय हो जाएगा और आ की मात्रा का जो साइन है वह मूल रूप से आपको आ रूप में दिखाई देगा। इसी प्रकार आप अपने शेष उदाहरण भी देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे भरमर, भा के साथ रा मिला हुआ है तो आपका यह संयुक्त व्यंजन हो जाएगा। देखेंगे भा, इसके बाद कोई भी स्वर नहीं आया है तो आपका भा और रा यह आपका संयुक्त व्यंजन हो गया। उसके बाद उसको पूरा करने के लिए आया है, माँ हलंत्य है, उसमें कोई भी मात्रा में दिखाई नहीं दे रही है तो आ का योग है, रा वह आपका हलंत्य हो जाएगा और विसर्ग आया है और अलग से कोई मात्रा नहीं है तो वह आह के रूप में दिखाई हम उसको अलग से लिख देंगे।
इस प्रकार आप अपना वर्ण संयोजन और वर्ण विच्छेद, यदि आपने दोनों में से एक भी करना अच्छे से सीख लिया या समझ लिया तो दूसरा आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। यहीं पर यह आपका पाठ समाप्त होता है। उम्मीद है मेरे द्वारा पढ़ाया गया यह पाठ आपको समझ में आएगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन समझते हुए यदि हम चलेंगे तो यह समय हमें आगे दोबारा प्रयोग नहीं करना पड़ेगा। आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में इस पाठ के अभ्यास कार्य के साथ। सर्वेभ्यः नमो नमः।